हे गाइस, कैसे आप लोग? सो फाइनली कई महीनों की अनसर्टेनिटी के बाद कल आईसीएआई ने Exam Cancelled कर दी। And mind you, it was a very good decision. आज ही न्यूज आई है, कर्नाटका में कोई Exam हुआ था जून के मंथ में, एंड वहां पे 32 स्टूडेंट्स पॉजिटिव टेस्ट कर गए। ये आज का न्यूज है। तो ऑब्वियसली Exam Cancellation बहुत ही अच्छी न्यूज है। The thing is कि कल से मैंने सोचा कि चलो ठीक है, अब तो बच्चे रिलैक्स करेंगे। जून के महीने में वैसे ही मेरी भी तबीयत खराब थी, कई सारे क्वेरीज आती थी कि सर Exam होगा नहीं होगा, एंड मुझे लगा कि भैया Exam होना बड़ा मुश्किल है क्योंकि मेरी ही तबीयत खराब हो गई, तो भैया अगर आप ग्रुप में जाते हो Exam देने तो, तो मुश्किल है। अब मैंने सोचा कि अब बच्चे कम से कम दो तीन दिन का रेस्ट लेंगे, बट आज अलग टाइप के मैसेज आने स्टार्ट हो गए। मोटा मोटा अभी भी एंग्जाइटी है। अब एंग्जाइटी है कि सर नवंबर में क्या होगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि नवंबर में Exam टफ होगा, Amendments कितने हैं वगैरह वगैरह। तो मोटा मोटा तीन पॉइंट है जो मैं डिस्कस करना चाहता हूं। सबसे पहला Amendments. बाबू रेस्ट एश्योर्ड, इस बार अमेंडमेंट नहीं है ज्यादा। IncomeTax में आपको बड़े अच्छे से पता है फाइनेंस एक्ट 2019 ही लगने वाला है। तो अगर आपने मई जून या जुलाई एज ए केस में भी अगर आपने तैयारी की हुई है, सेम मटेरियल आपका नवंबर 2020 में चलेगा। थोड़े बहुत अपडेट्स आ सकते हैं जो हम लोग यूट्यूब पे दे देंगे। जीएसटी में थोड़े बहुत Amendments हैं क्योंकि जीएसटी का लेटेस्ट लेक्चर हम लोग अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं। I think 20 लेक्चर्स हो गए हैं, 8 लेक्चर्स बाकी है, एकदम अमेंडेड। उसमें Amendments है बट वो भी ज्यादा नहीं है एंड फंडामेंटल Amendments नहीं है। वो सब भी आपको जिस दिन आरटीपी आएगी वन वीक के अंदर फ्री में, जैसा कि हमेशा होता है, यूट्यूब पे वीडियो और टेलीग्राम पे Notes आ जाएगी, राइट। Amendments का चिंता मत कीजिए, Amendments मेरी टेंशन मैं प्रोवाइड कर दूंगा। Will Paper be Tough? अब, अब सबने सुना होगा, खाली बंदा खाली दिमाग शैतान का घर, ये भी वैसा ही कुछ हो गया। अरे बाबू टफ आएगा या आसान आएगा ये किसको पता है? किसी को नहीं पता है, ये जस्ट स्पेकुलेशन है। और मैं तो हमेशा से बोलता हूं, अगर टफ आएगा तो सबके लिए आएगा या केवल आपके लिए आएगा? सबके लिए आएगा। सीए को एकेडमिक Exam मत मानिए कि भैया 40 या 50 लाऊंगा पास हो जाऊंगा। Always treated as a competitive exam. Top 10% में आएंगे तो पास होंगे, वरना नहीं होंगे। और इवन नवंबर में भी मिनिमम रिजल्ट 10% जाने वाला है, मिनिमम। आप कोशिश कीजिए ना टॉप 10 में आने का, क्या दिक्कत है? ये कोई दिक्कत नहीं है। टफ आएगा आसान आएगा ये बकवास क्वेश्चन है, ये बस कोई काम नहीं है। चलो यार कोई थ्योरी निकालते हैं, कोई ये फालतू चीज है। प्लीज मैं कह रहा हूं, इवन अगर 1% भी पास हो, हमें जो बोला गया था अपने टाइम पे कि 1% पास हो आप उसमें ट्राई करो, मैं तो कह रहा हूं 10% है, आप टॉप 10% में रहिए, पक्का पास होइएगा। पेपर टफ आए या आसान आए।
बाबू सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, survival of the fittest, top 10%। Third, sir single group दे या बोथ ग्रुप दे। अब इसमें बड़ा सिंपल सा है, अगर आपकी Single Group की तैयारी बिल्कुल नहीं हुई है, आपने Exam फॉर्म भर दिया था, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, केवल सिंगल पर रहिए। अगर आपने Single Group की तैयारी कर ली थी या ऑलमोस्ट कर ली थी, बेटर है बोथ के लिए जाइए, इट इज एडवाइजेबल बोथ के लिए जाइए। बोथ ग्रुप देने में फायदा होता है, थोड़ा टेंशन बढ़ेगा, थोड़ा एफर्ट ज्यादा लगेगा, बट उसके एडवांटेज भी है, रैंक एडवांटेज है, सेट ऑफ का एडवांटेज है। एंड बाबू टेंशन तो होना ही है, एक ग्रुप दो या बोथ ग्रुप दो, थोड़ा सा अंतर होता है। ऐसा नहीं कि एक ग्रुप दिएगा तो 50% टेंशन और बोथ ग्रुप में 100%, ऐसा नहीं होता है, 19-20 का अंतर होता है। टेंशन अगर उतना ही होना है, Single Group अगर आपका रेडी है 100% ना सही, अगर 80% भी Single Group रेडी है, आप बोथ ग्रुप टारगेट कीजिए। थर्ड कैटेगरी है कि सर मेरा तो बोथ ग्रुप मैंने तैयारी की हुई थी, बाबू आप रैंक का तैयारी कर लो। सर मैंने रैंक की तैयारी की थी, बाबू कोई एंड नहीं है, सिंगल डिजिट टारगेट कर लो। हाँ, अगर आप बोथ ग्रुप में सेकंड ग्रुप ले रहे हैं तो आपको पता है सेकंड ग्रुप में हम लोगों ने EIS SM स्टार्ट कर दिया है। लेक्चर्स हम लोगों ने दो दो एज अ डेमो, अब सीखिए, मैं कभी भी ना डेमो अलग से रिकॉर्डिंग करता हूं, फायदा नहीं है ना, जो क्लास की रिकॉर्डिंग है मैं वही देता हूं। दो लेक्चर हम लोगों ने डेमो यूट्यूब पे डाले हुए हैं, आराम से देखिए, बहुत ही मजा आएगा EIS SM में, क्योंकि मैं सीधा पीडब्ल्यूसी एंड ईवाई का जो वहां पे इंफॉर्मेशन सिस्टम यूज होता है, मैं उसको एग्जांपल से लिंक करता हूं क्लासरूम को। तो इट्स अ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, बहुत ही अच्छे से मार्केट ओरिएंटेड होकर हम पढ़ाते हैं। एंड, एंड ऑब्वियसली लिखवाता हूं मैं सबको, जितने Notes हैं वो मैं हाथ से आपके बनवा दूंगा। एंड माइंड यू, केवल हेडिंग हेडिंग नहीं, हेडिंग कॉन्सेप्ट सब कुछ, एमसीक्यू वगैरह सब कुछ। तो अगर आप सेकंड ग्रुप में हैं EIS SM आप ले सकते हैं at a very affordable cost of only 3900, that will include the cost of hard copy of books. But एक ऑफर प्राइस है, ऑब्वियसली कुछ दिनों तक रहेगा। इसके अलावा मैंने बोला IncomeTax बिल्कुल सेम है। जीएसटी अगर आपकी तैयारी ठीक से नहीं है तो जीएसटी का हम लोग लेटेस्ट रिवीजन, लेटेस्ट लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, आप जीएसटी भी कर सकते हैं हमसे, राइट। सो तीन चीजें, अमेंडमेंट के लिए तो बिल्कुल चिंता मत कीजिए, पेपर टफ अगेन कोई मतलब नहीं, और Single Group का मैंने आपको बता ही दिया, बेटर है टारगेट कीजिए both group. All the best, take care, hope आपको बातें समझ में आई होगी। एंड अगर कोई भी दिक्कत है आप मुझे कमेंट लीजिएगा, I will try to resolve it. All the best, take care, bye bye.